हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नाइस कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे कि आप फ्री में घर बैठे अपना pan card बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं आज हम आपको सिखाएंगे और बताएंगे। आप घर बैठे pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको कोई आईडी नहीं लेना है, आईडी के लिए कोई एक्स्ट्रा आपको खर्चा नहीं करना है। एक ऐसी वेबसाइट है कि जहां से आप फ्री में pan card के लिए अप्लाई कर सकते हो और आपका pan card बनकर आपके घर भी आ जाएगा। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। सबसे पहले वेबसाइट जो है उसका नाम है पैन सुविधा। हम लिखेंगे यहाँ पर पैन सुविधा। पैन सुविधा जैसे हम लिखेंगे तो सामने देख पा रहे हैं यहाँ पर लिख कर आ रहा है पैन सुविधा free PAN card portal login. इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही इस पोर्टल को देख पाएंगे कि हमारे सामने इस तरीके कुछ पोर्टल खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि निःशुल्क N S D L PAN card portal, यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें लिखा हुआ है। यहाँ बता रहा है कि पैन सुविधा पर क्या-क्या सुविधा उपलब्ध है कि पैन फाइंड कर सकते हैं आप, पैन डाउनलोड कर सकते हैं, पैन का वेरिफिकेशन कर सकते हैं, अप्लाई न्यू pan card कर सकते हैं, अप्लाई करेक्शन pan card कर सकते हैं, अप्लाई रीप्रिंट pan card कर सकते हैं। यदि किसी ग्राहक का pan card खो गया और पैन नंबर याद नहीं है, पैन सुविधा से पैन नंबर प्राप्त कर सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। खोया हुआ pan card प्राप्त करने में कितना समय लगेगा और कितना शुल्क कटेगा, दो मिनट का समय लगेगा और बीस रुपये का इसमें शुल्क कटेगा। तो यहाँ पर तमाम सारे इसके जो pan card से जुड़ी हुई सुविधाएं हैं यहाँ पर बताई गई हैं। तो इन pan card सुविधाओं को आप देख सकते हैं यहाँ से। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। सबसे पहले कैसे हम pan card के लिए अप्लाई करेंगे। नंबर एक करना क्या है आपको, सबसे पहले यहाँ पर अगर पहली बार वेबसाइट को खोले हैं तो यहाँ पर आपको छोटा सा रजिस्ट्रेशन करना है, फ्री रिटेलर रजिस्ट्रेशन। इस पर हम क्लिक करते हैं। इसे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के दौरान हम देख पाएंगे कि मांग रहा है मोबाइल नंबर। अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हैं तो ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। हम न्यू करना चाहते हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर हम लिखेंगे अपना। अब हम मोबाइल नंबर लिखने के बाद में गो पर जाएंगे। गो पर क्लिक करेंगे तो एक ओ टी पी हमें मोबाइल नंबर पर आ जाएगा यहाँ से। अब उस ओ टी पी को यहाँ पर हम फिल करेंगे। अब ओ टी पी को यहाँ पर हम भरेंगे और उसके बाद हम करेंगे, जैसे ओ टी पी आप फिल करेंगे, फिल करते ही डिटेल्स पूरी खुलकर आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको भरना है अपना नाम, जो भी नाम है आपका वो नाम आप यहाँ भरेंगे। यहाँ पर हम ईमेल आईडी भरेंगे अपनी, जो हमारी ईमेल आईडी उसे हम यहाँ से लिखते हैं। उसके बाद यहाँ लिखा है क्रिएट पासवर्ड। अब आपको यहाँ पर पासवर्ड एक बना लेना है कि जो यहाँ पर हमें बार बार यूज़ करना है, उस पासवर्ड को यहाँ हम क्रिएट करेंगे और कंफर्म भी वही लिखेंगे जो हम यहाँ पर लिखे हैं। इस तरीके से। अब लिखा है होम एड्रेस, आपका होम एड्रेस क्या है, आपको होम एड्रेस यहाँ फिल करना है। फिर यहाँ पर आपको स्टेट चुनना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर होम एड्रेस। होम एड्रेस के बाद में फिर यहाँ पर हमें भरना है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट भरना है। फिर शॉप का नाम क्या है, शॉप का एड्रेस क्या है, इसे आपको यहाँ से फिल करना है। यहाँ पर हम इसे फिल करते हैं और देखते हैं, एड्रेस यहाँ अपना फिल करेंगे। अब हम इन डिटेल्स को भरने के बाद में क्या करेंगे, आप देख पा रहे हैं कि इन डिटेल्स को हमने फिल कर लिया है। यहाँ पर कुछ चीज़ों को बताया गया है, जैसे कि दिखा रहा है यहाँ पर कि ईमेल आईडी पर ई pan card आने का समय दो से तीन दिन गारंटी से, pan card घर पर पहुँचने का जो समय सात से दस दिन का है। प्रत्येक pan card पर कितना कमीशन मिलेगा, तेरह रुपया। pan card की हार्ड कॉपी कब भेजी जाएगी, एक महीने बाद। कमीशन कब मिलेगा, हार्ड कॉपी भेजने के उसके बाद दिया जाएगा। वॉलेट में कम से कम सौ रुपये बैलेंस होना चाहिए। तो यहाँ से तमाम सारे इसमें जो दी गई हैं सुविधाएं बताई गई हैं। कि pan card, जैसे कि pan card बनवाने में ये होता है कि हम किसका pan card बने किसका नहीं बनेगा। तो pan card अगर नहीं बना है तो दस सौ प्रतिशत pan card की गारंटी आपका आ जाएगा। कैसे काम करना होगा, ट्रेनिंग मटेरियल उपलब्ध है इसमें, आपको वेबसाइट जो वेबसाइट है यहाँ पर वीडियोस मिल जाएंगे। क्या अनपढ़ व्यक्ति का pan card बना सकते हैं? यस, बना सकते हैं। अट्ठारह साल से कम उम्र का pan card बना सकते हैं, बन जाएगा। तो ये तमाम सारी यहाँ पर इसकी विशेषताएं भी लिखी हुई हैं। उसके बाद करना क्या है, हमें डिटेल्स भरने के बाद में यहाँ कर देना है साइन अप। साइन अप करने के बाद जैसे हम साइन अप करते हैं, ये हमें आगे के तरफ स्टेप बढ़ जाएंगे और यहाँ से हम अन्य डिटेल्स को फिल करेंगे। जैसा कि देख पा रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन जो हमारा है सक्सेसफुली हो गया है। यहाँ जो रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा तो लिख कर आएगा कि dear retailer congratulations, your registration has been successfully completed, your ID. ध्यान देंगे यहाँ पर दोस्तों, जो आपकी लॉगिन आईडी होगी वो आपका मोबाइल नंबर होगा जो आपने दे के रखा है, और जो पासवर्ड हमने क्रिएट किया है वो पासवर्ड यहाँ पर हमें देना है, यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हम लिखते हैं मोबाइल नंबर अपना जो हमने रजिस्टर्ड किया है, और यहाँ पर पासवर्ड जो हमने बनाया है, पासवर्ड को यहाँ पर हम फिल करेंगे और फिल करने के बाद हम करेंगे लॉगिन। तो यहाँ पर हम पासवर्ड को कर लेते हैं फिल और करते हैं लॉगिन। लॉगिन करने के बाद में हम देखेंगे कि पैन से जुड़ी हुई तमाम सारी जो सर्विसेज हैं इसके अंदर आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे देख पाए हैं उनके शुल्क भी यहाँ पर दिए गए हैं कि कौन सी सुविधा के लिए कौन सा इसमें कौन सा जो है कितना इसमें शुल्क लगेगा, ये तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। जैसे कि यहाँ बताया गया है कि पेंडिंग स्लिप, जो आप पेंडिंग स्लिप यहाँ निकाल सकते हैं, रिजेक्टेड स्लिप यहाँ निकाल सकते हैं, अपलोड डॉक्यूमेंट्स यहाँ से, अंडर प्रोसेस कौन pan card, ऑब्जेक्शन कौन हुआ है और अप्रूव कौन हुआ है। यहाँ पे लिखा है, दो चीज़ें आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है कि apply new pan card, apply new pan card, और यहाँ लिखा है apply correction receive pan card. आपको कौन सा pan card भरना है, नया भर रहे हैं या किसी का करेक्शन है, फॉर्म कोई जो है जो आप फॉर्म pan card का भर रहे हैं उसमें कोई गलती है, उस pan card को ठीक करना है तो आप यहाँ से करेक्शन फॉर्म भरेंगे। अगर नया भरना चाहते हैं तो यहाँ से नया भरेंगे। यहाँ पर दिखा रहा है, जैसे लिखा हुआ है प्रोफाइल, यहाँ पर प्रोफाइल आपकी जो बनी है, यहाँ पर वॉलेट, मेन वॉलेट है, जब आप इसमें पैसे को रखेंगे, यहाँ पर रिचार्ज करेंगे और यहाँ पर कमीशन जो आपका आएगा यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ से हमें भरना है नया pan card, new pan card. Apply new pan card पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद होता क्या है कि ये डिटेल्स हमारे सामने खुलकर आ जाएंगी। यहाँ पर आपको इन डिटेल्स को करना है फिल, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है अपना नाम भरना है आपको, कस्टमर का नाम, उसका एड्रेस क्या है, पिता का नाम क्या है, यहाँ पर देख लेंगे। अगर कोई पुरुष है तो वहाँ पर मिस्टर, अगर कोई महिला है तो यहाँ पर श्रीमती, अगर कोई यहाँ पर बालिका है तो कुमारी चुनेंगे हम। उसके बाद ट्रांसजेंडर है तो यहाँ पर हम ये सारी डिटेल्स को भरेंगे जो दिखाई दे रही हैं। तो कैसा हमें भरना है फॉर्म, क्या इसमें डिटेल्स रहेंगी, इन सारी चीज़ों को आप यहाँ से भर पाएंगे। और यहाँ उसके बाद आप पेमेंट करेंगे और पेमेंट करने के बाद आपका pan card जो है बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ से जो दिया गया कस्टमर का नाम, एड्रेस, पिता का नाम, आधार नंबर, ये तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। तो इस वेबसाइट की मदद से आप आसानी से pan card अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप नहीं भर पा रहे हैं तो यहाँ पर इसके लिए वीडियोस उपलब्ध हैं। इस तरीके से यहाँ पर दिया गया किस तरह से फ़ोटो मान्य होगी, कौन सी मान्य नहीं होगी, उससे जुड़ी तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। और फिर यहाँ पर उसके बाद करना क्या है, बैक टू हम होम जाते हैं। होम पर जाने के बाद में जो सॉफ्टवेयर इसके अंदर है, जो स्कैनिंग के सॉफ्टवेयर हैं, वो सभी आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसे दिया गया है कि ट्रेनिंग वीडियो एंड सॉफ्टवेयर, इस पर हम क्लिक करेंगे तो जो ट्रेनिंग्स के वीडियो हैं ये हमें यहाँ से आसानी से मिल जाएंगे वेबसाइट के ऊपर। ट्रेनिंग वीडियोस, यहाँ से ट्रेनिंग वीडियो देखना है तो वीडियोस पर जाएंगे, सॉफ्टवेयर देखना है तो सॉफ्टवेयर पर जाएंगे। तो यहाँ से हम इनकी मदद से आसानी से यहाँ देख पा रहे हैं, नहीं खुलने पर कैसे ओपन करें, विंडो सेवन में फ़ोटो सिग्नेचर व पीडीएफ फाइल कैसे अपलोड करें और विंडो टेन में कैसे अपलोड करना है, उसके बारे में वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ बैक टू होम करते हैं। बैक टू होम करने के बाद में यहाँ दिया गया है इसके जो सॉफ्टवेयर हैं, ट्रेनिंग एंड सॉफ्टवेयर में जाएंगे, फिर हम सॉफ्टवेयर में जाएंगे और सॉफ्टवेयर में जाने के बाद में हमको यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर दिए गए हैं। ये आपको स्कैनिंग का सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, साइन और फोटो कैसे स्कैन करना यहाँ से मिल जाएगा। और यहाँ से जो है फ्रेमवर्क अगर आपके कंप्यूटर में नहीं इंस्टॉल है तो माइक्रोसॉफ्ट नेट फ्रेमवर्क अगर लोड होगा तभी ये सारे सॉफ्टवेयर काम करेंगे। तो आप यहाँ से इसको भी आसानी से देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप बगैर किसी आईडी को लिए हुए एक्स्ट्रा खर्चा किए आप सिर्फ उसकी फ़ीस कटाकर और pan card को घर बैठे बना सकते हैं आसानी से दोस्तों। ये सभी दोस्तों के लिए बहुत ही उपयोगी होगा जो जनसेवा केंद्र संचालक हैं या किसी तरीके से अपना काम कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो से होने वाली है। आप आसानी से pan card को अप्लाई कर सकते हैं और उसको जो है बनवा सकते हैं दोस्तों। तो आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। यदि चैनल पर हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई सूचना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।